Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको श्राद्ध पक्ष में सुनी जाने वाली कहानियों में से एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर हम घर में श्राद्ध करते हैं तो कहानी ज़रूर सुननी चाहिए, इसका चमत्कारिक फल मिलता है। एक नगर में एक परिवार था। परिवार क्या सुखी परिवार था, संयुक्त परिवार था। बुजुर्ग दंपति सुनार परिवार था। सुनार के सात बेटे व एक लाडली बेटी थी। सुनार के नगर में सोने चांदी की बड़ी सी दुकान थी। सुनार बहुत ईमानदार था, खरा काम करता था, खरा सोने के जेवरात बैठे रहकर कारीगरों से बनवाता था। उसके जड़ाऊ जेवरात की दूर दूर तक चर्चा चर्चा थी। आस पास ही नहीं, दूर दूर के लोग उसी सुनार से गहने बनवाते। सुनार का नाम बद्रीनाथ था और उसकी पत्नी का नाम चंपा रानी था। सुनार ने अपने सभी बेटों की शादियां कर दी थी। बेटी की शादी भी नामी व इज्जतदार परिवार में कर दी थी। दोनों पति पत्नी बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। वो हर वार त्योहार धूमधाम से मनाते थे। गाय को घास डालते थे। पहली रोटी गाय को व आखिरी रोटी कुत्ते को देने का नियम बना रखा था। घर में अगर रात को गुथा हुआ आटा रह जाता था तो वो कहते थे कि गुथे हुए आटे की रोटियां बनाकर रख दो, इसे गाय कुत्ते और बंदर को दे देंगे, लेकिन गुथा हुआ आटा घर में नहीं रहना चाहिए। वो ऐसा मानते थे कि जैसे घर में कोई लाश पड़ी है, वो इसे अपशकुन मानते थे। वो हर मंगलवार और शनिवार को बंदर को केले खिलाने जाया करते थे और पूर्वजों का श्राद्ध बड़ी धूमधाम से करते थे। सभी परिवार वालों को बुलाते, ब्राह्मणों को भोजन कराते, दान दक्षिणा देते, पूरा दिन वो हंसी खुशी गुजार देते थे। लेकिन कहते हैं ना, बड़ों का साथ कितने दिन रहता है। एक दिन वो दोनों पति पत्नी आगे पीछे ही उनका देहांत हो गया। सुनार ने अपने बच्चों को बहुत अच्छी शिक्षा दी थी। बड़ों की इज्जत करना, छोटों से प्यार करना, बेजुबान जानवरों पर दया करना, भिखारी को भूखा न जाने देना, ब्राह्मण व संत महात्मा की इज्जत करना। तो सभी सातों भाइयों ने वैसा ही किया। अब बड़ा भाई उस घर का मुखिया था। सभी छोटे भाई बहन बड़े भाई भाभी को माँ बाप की जैसे इज्जत देते थे। घर में आज भी वैसा ही होता था जैसा सुनार के टाइम होता था, जैसा उनके माता पिता के समय होता था। उनके परिवार में आज भी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। अन्न धन के भंडार भरे थे, क्योंकि उनके ऊपर उनके पितरों का आशीर्वाद जो था।
तो हे पिता देवता, जैसा आशीर्वाद आप उस सुनार परिवार के ऊपर बनाए रखा, वैसा ही हमारे ऊपर भी बनाए रखना और इसका फल उन सभी को मिले जो ये कहानी सुनता है, कहता है और बोलता है। तो आज मैंने आपको श्राद्ध पक्ष में सुनी जाने वाली कहानियों में से एक कहानी सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह, धन्यवाद।